Hello everyone, welcome to my channel ArtoniQ and this is Rakhi. आज हम बनाने वाले हैं pendent के लिए बेस, homemade बेस कैसे बनाते हैं यूज़लेस चीज़ों को यूज़ करते हुए, लाइक वेस्ट आइटम। जैसे ये मेरे पास कैनवास का पीस है, कैनवास शीट का पीस है, ये वाइट क्लॉथ का पीस है, ये एक छोटा सा कोई कार्डबोर्ड का पीस है। इन सब चीज़ों को, ये रहा क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और एनी कार्ड, वो इन सब चीज़ों को यूज़ करते हुए हम कैसे pendent के लिए बेस तैयार करेंगे, हम आज ये सीखने वाले हैं। ये थोड़ी सी सीपी है और ये थोड़े बीड्स वगैरह है जो कि हम साइड में लगा सकते हैं। ये कार्डबोर्ड को, थिक वाले कार्डबोर्ड को मैं as a measuring tool use कर रही हूँ, जबकि हमें इससे थोड़ी छोटी साइज़ लेनी है, तो मैंने थोड़ी छोटी साइज़ ही मेज़र की है। अब कटिंग करते समय मैं थोड़ा लाइन के अंदर से कट किया मैंने, ताकि थोड़ा छोटा कटिंग हो जाए। एक्स्ट्रा आपको कट करके निकाल लेना है। इसके दो कार्डबोर्ड के दो पीसेस चाहिए हमें, सेम टू सेम। मैंने ईयर पीसेस के लिए भी इससे कार्डबोर्ड निकाले हैं। आप सेम छोटे पीसेस यूज़ करके ईयर का टॉप्स या जो भी झुमका जो भी आप पहनते हैं वो आप बना सकते हैं। ये मोल्डेड के छोटे पतले बीड मैंने बना लिए हैं, जो कि आप कोई भी निडल टाइप चीज़ इंसर्ट करके बना सकते हैं। ये मैंने थिक बेस बनाने के लिए मोल्डेड का पीस लिया एंड उसको मैं अपने हैंड के अगेंस्ट रब कर रही हूँ, जिससे कि वो राउंड एंड ड्रम शेप का बने एंड उसमें होल आपको आ, आपके थ्रेड के अकॉर्डिंग डिसाइड करना है कि कितना चाहिए। अब मैंने जो कार्डबोर्ड के बेस दो चिपका के रखे थे, उससे मैं क्लोथ में कवर अप कर रही हूँ एंड मेक श्योर कि ये जो आप कवर कर रहे हो क्लोथ से वो बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग से रहे। अब ये डबल लेयर क्लोथ का हो गया। जब मैं इसको फोल्ड करूँगी तो थिक फिनिश आएगा, जो कि सही नहीं होगा। तो मैं एक साइड से ऐसे क्लोथ कट कर दे रही हूँ, देखिए आप लोग ध्यान से। अब ये सिंगल लेयर हो गया, जो कि फोल्ड करना और कॉर्नर बनाना बहुत इजी रहेगा। मैंने कॉर्नर को ट्रायंगल मोड़ा था, देखिए इस साइड से भी, हाँ ट्रायंगल करके जब आप इसको फोल्ड करते हो और स्टिक करते हो तो ये एक कॉर्नर फॉर्म करता है, जो कि एक फिनिश्ड लुक देगा आपके pendent के बेस को। एंड फैब्रिक ग्लू बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे से स्टिक हो रहा है।
एंड साइड में आप देख रहे होंगे कि मैंने कुछ ईयर टॉप्स और इसके लिए कुछ छोटे छोटे आइटम्स रखे हुए हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। नीडल से मैंने दोनों साइड होल कर लिया पेंट करने से पहले, क्योंकि अगर मैं पेंट करने से पहले नहीं करूँगी तो पेंट के कारण क्लोथ बहुत थिक हो जाएगा, जिसके कारण कि मैंने अभी कर लिया है। अब मैंने एक साइड पे ये कैनवास शीट का जो पीस है उस पर मैं डिज़ाइन ड्रॉ कर रही हूँ। जो डिज़ाइन आप देख रहे हैं एक साइड में, मेरे को वही थ्री लेडीज़ बनानी है। तो मैंने कर्व शेप कर लिया, थ्री कर्व बना लेने हैं आपको, यू शेप, छोटा, मीडियम साइज़ एंड एक बिग साइज़ का, उसको मैंने कट करके इस पर स्टिक कर दिया। ये पूरा तैयार है पेंट करने के लिए। अब मैं दूसरा बेस तैयार कर रही हूँ जो मेरे को कार्ड, डेबिट, क्रेडिट और एनी कार्ड से कोई भी कार्ड आप यूज़ कर सकते हो जो इस टाइप की मटेरियल की हो। तो मेरे पास ये इनर सर्कल की थी तो मैं यही यूज़ कर रही हूँ। मैंने कैनवास के पीस को कार्ड के साइज़ का कट कर लिया और फैब्रिक ग्लू के हेल्प से मैं मैं अच्छे से स्टिक कर रही हूँ इसे। मैंने ईयर पीसेस के लिए भी आ, इस कार्ड को कट करके रखा हुआ है। ये देखिए दो हैं और इसे भी मैं कवर अप मैंने कर लिया। अब मैं ये दूसरी वाली जो मेरी डिज़ाइन है इसमें हाफ फेस दिख रहा है, तो मैं बहुत ही लाइट हैंडेडली पेंसिल यूज़ करते हुए आईब्रोज़, नोज़, लिप्स सब अच्छे से बना लूँगी। एंड लाइट हैंडेडली बनानी है, इसको डार्क नहीं करना है, नहीं तो पेंटिंग के समय दिक्कत हो जाती है। हेयर वाले एरिया पे अगर आप डार्क करते हो तो वो कवर अप हो जाता है क्योंकि वहाँ पे ब्लैक पेंट रहता है। ये डिज़ाइन बनाकर मैं ये छोड़ दूँगी। बाकी का वीडियो मैं दूसरे पार्ट में पोस्ट करूँगी कि इसको कैसे कलर करेंगे। और मैं यहाँ पर भी मैंने आ, मैं यहाँ पे होल करने वाली हूँ इस क्रेडिट कार्ड वाले में। तो जो थ्रेड है उसमें मैंने ग्लू लगाकर कॉर्नर में ऑलरेडी रखा हुआ था ताकि वो आसानी से नीडल में इंसर्ट हो जाए। दोनों साइड से मैंने होल कर दिया। बस आज की वीडियो यहीं तक है। सेकंड पार्ट में बताने वाली हूँ कि क्या है। Thanks for watching. And जो भी नए लोग हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल ताकि आगे के कोई भी चीज़ें आप अच्छे से देख सकें। Thanks everyone.